नमो वाकम प्रशास भहे नमस्कार मित्रों एक बार फिर से स्वागत है आपका संधी की स्रिंखला में स्वरसंधी की स्रिंखला में आज हम पूर्व रूप संधी पढ़ेंगे अभी तक हम पढ़ चुके हैं सबसे पहले दीर्ग संधी पढ़े उसके बाद गुण संधी यन स संधी आयादी संधी इत्यादी हम पढ़ चुके हैं अगला टॉपिक हमारा है पूर्व रूप संधी ठीक पूर्व और पर के बारे में हम जान चुके हैं पूर्व मतलब होता है पहले और पर मतलब होता है बाद में ठीक पूर्व मतलब पहले और पर मतलब बाद में इसके जो नियम है पाणेनी जी के जो सूतर है फ्रिद्धी संधी वाला था इसका हम अर्थ देखेंगे पहले पदक्षेद करते हैं फ्रिद्धी संधी वाला था पर इंग प्रत्याहार है ठीक पदान्तात पदान्तात अती ठीक देखिए एंग अहां पदान्तात यह विशेशन हो जाए कैसा एंग तो पदान्त इंग पद धन अन्त अधर पदान्त पद के अन्तिम जो एंग है मतलब शब्द के अन्त में जो एंग आता है एंग मतलब क्या होता एंग प्रत्याहर है एंग के ए से एंग केंग तक ए और ओ ठीक एंग मतलब हो गया A और O भाई कैसे A और O तो कहाँ पदांत A और O पदांत मतलब जो शब्द के अंत में आते हैं ऐसा A और शब्द के अंत में आने वाला O अधवर जिसकी पद संग्या हुई हूँ ऐसा भी कह सकते हैं तो पदांत A और O के बाद यदि आती मतलब छोट आ यहाँ पर क्या है सब्दमी का एक बचन आती आ के होने पर ठीक क्या होता है दौनों के स्थान में पूर्वबा पर के स्थान में पूर्व रूप एक आदेश होता है ठीक इसका थोड़ा सा आर्ट लिख लेंगे समझने के लिए पदांत A एंग से आहने पर अने पर ठीक पूर्वबा पर के स्थान पर पूर्वबा पर के स्थान में स्थान में क्या होता है पूर्व रूपी एकादेश होता है ठीक है देखिए एंगा पदान्तात अतिपरतः ठीक पदान्त एंग से अत के परे रहने पर पदान्त एंग से आ आने पर पदान्त एंग मतलब अंतिम शब्द के अंत में जो ए और रहेगा उसके बाद यदि छोटा आ आता है तो क्या होता है पूर्व पर के स्थान पे पहले और बाद में पूर्व और पर के स्थान पे अवड कि सिभीन अवड ढहु ठीक हारे धन अब अव यां पर देखिए हारे भनदञा अभी हरे दो है राम Hash way हो अम पदआंट अ है ना पढ़के यंत में है आल्ब़ पद संग्या है की पढ़ांट अ हुआ है राम ए ठीक और उसके बाद आता है अवका आ पदांत एंग के बाद एंग किसे कहते हैं तो एंग कहते हैं ए और ओ को इसके बाद आ आने पर तो यहां पर आया है ठीक पूर्व वापर के स्थान पर पूर्व मतलब ए और आ के स्थान पर क्या होता है पूर्व रूपिय का देश हो पूर्व में कौन सा वर्ण है तो इन दौनों के स्थान पे केवल ए हो जाएगा ठीक पूर्वबा पर के स्थान पे पूर्वरूपी एकादेश होता है तो इन दौनों के स्थान पे क्या रहा ए मतलब इसके स्थान पे और इसके स्थान पे केवल ए बचा है ना रहल है मिल जा जब आ का पुर्व रूप होता है तो खंडाकार वीज में चूट जाता है हरे वह उसी तरह से देखिए भिष्णोव हरे जो बना है वो संबोधन में बना है है ना संबुध्धि के एक बचन में बनता है हरे अब मतलब रक्षा करिए हे हरी हमारी रक्षा करें अब रक्षण धातु है तो हरी को संबोधित करके कहा जा रहा है हरे हे भगवान हरी हमारी रक्षा करें ठीक फिर से यहां देखिए इसकी पदसंग्या है सुबंत और तिंगंत की पदसंग्या होती है तो यह सुबंत है है ना संबोधन का एग बचन सुप्रत्य यहां पर आता है और इसकी पदसंग्या हो जाती चुकि सुबंत है सुप्रत्य इसके अंत में रहा है पहले हरे धनव तो ये पदान्त हुआ पदान्त ए के बाद आने पर दोनों के स्थान पर पूर्व रूपी एकादेश होता है है ना तो पदान्त ए हुआ हरे रामे ए अत सामने अवका आ इन दोनों के स्थान पर ए और आ के स्थान पर पूर्व रूपी एकादेश, पूर्व में क्या है? ए है, तो इन दोनों के स्थान पर केवल ए शेस रहेगा, ठीक, अब देखिए, जब ए शेस रहेगा, तो यहाँ पर क्या वैचा? हर रहल है, तो यहाँ पर केवल हुआ, चुकि भाई आ और एक के स्थान पर तो हमने एक कर चुके है ना अल्रेडी पूर्वबा पर के स्थान पर पूर्वरूपी एकादेश ठीक है तो यह वाला जो है वो रासी मिल गया हरे और अब चूंकि हमने को पिलाया हटाया यहां से तो उसका खंड़ाकार चूट जाएगा अपर यहां पदानतियव्हा विख्णो भी संबोधन न का वचनंबन जैसे विखों हूँ जैसे हरी उसका चलता है दुरी विखुट है जबने diff चलते हैंना विख्णु सब्द है गुरु की तरह हुआ गुरुeten बचन में क्या था है इसलिए इसकी पत संग्या है भाई सुमंत है इसलिए इसकी पत संग्या हो तो पदान्थ हमें ओ यहाँ पर मिल गया विश्णोणा में ओ पदान्थ ओ के बाद अब का आएत भी सामने है तो पदान्थ एंग है ओ एंग के न्थ दो अज़नाते ए और ओ पदान्थ एंग हुआ आपका ओ इसके बाद आ आने पर तो आ भी आ गया यहां पर दौनों के स्थान पर जो पूर्व में है वही केवल शेस रहेगा यहां पर केवल ओ रहा इन दौनों के स्थान पर क्या है विश्ण अनाहल है और यहां पर केवल हुआ है ठीक लोगा आजूंकि इधर और मिलके केवल ओशेज रहा है तो यहां पर बन जाएगा अना में व मिल जाएगा आपका विश्णु चुकि हमने हटाया यहां से तो आका हो जाएगा खंडाकार विश्णु ठीक हरेव विश्णु यह प्रसिद्ध उदारण है दो दारण और इसके देखते हैं हम पूर्व संधुक है देखिए एक है है अग्ने धन अत्र ठीक और दूसरा है वायो भान सम्बोधन के अग्ने मुसम भषेर काई संबोधन का है ना तो यहां पर क्या होगा पदांत ए है यहां पर भी पदांत ओ है आप नौर्मलिया से भी आपसे संच सकते हैं लास्ट में जब ए और ओपर ऐ शब्द के तो अगर अंतिम ए और ओ के बाद यदि छोटा आ आता है तो उन दोनों के स्थान में पूर्व रूपी एकादेश होता है मतलब पूर्व में जो बारने क्यों वही शेस रह जाएगा ठीक है तो पदान्त ए है अगने नामे ए अगन ए अत्र ठीक है यहाँ पर भी वही करिए वाय ओ अत्र वाय ओ यामे ओ है इसको बाद निकाला या हल हो गया अब सूत्र क्या कहता है पदान देंग के बाद पदान देंग है और ओ यदि छोटा आता है अभी आया है दोनों की स्थान पर क्या हो जाएगा पूर्व और पर पूर्व और पर के स्थान पर पूर्व रूपीudent यहां पर यहां पर एख जाएगा तो पूर और जाएगा ठीड़ जोड दीजी मिल गया ना से एक मिल जाने के बाद यहांपर थूकि हमने आपको इधर मिलाया तो खंडाकार यहां पर केवल सेस्ट रह जाएगा तो अगनेत्र उसी तरह पर यहां पर वायोत्र कि अब हम इसका थोड़ा सा पदच्छेद देखेंगे कि देखिए एक चीज और आपको बता दूँ देखिए यह जो संधी है पूरवरूप संधी यह आयादी संधी का अपबादक है है ना आयादी संधी में क्या होता है एक इस्थान आयादेस होता है स्वरवर्ण के सामने रहने पर है ना वो स्वरवर्ण अच्छी परता कहता है लेकिन यह क पदान्तादती जो सूत्र है अब वादक सूत्र है ठीक इसके बाद हम देखेंगे देखिए सूत्र क्या था हमारा एंगह पदान्तादती लिखते हैं यह लिखा है एंगह पदान्तादती ठीक है अब यहां पर पदान्तात यह सब्द क्यों कहा है ना इस सूत्र में कितने पंचमी के एक बचन है ना अती एक पद को जानेंगे तो यहां पर यह पदानतात सब्द क्यों कहा केवल यही कह देते कि एंग के बाद अत आने पर पूर्वरूप होता है यह क्यों कहा कि पदानत एंग होना चाहिए है ना तो उसके लिए है दध्यत्र एक बनता है दधी धन अत्र है ना इसमा कीजित दधी अत्र नहीं जैसे चयनम है ना अधनjem आप यहां पर देख किछनदन अनम है अभी अभावर पदतं नहीं है ना यहां पत संंधी यहां पर आयादी शंधी प्रवडिद्धा होगा एक इस्थान पर आयादे सो जाएगा तो चैनम बन जाएगा इसलिए सूत्र में पदान्त एंग से अत्के परे रहने पर कहा, जो इै पदान्त एंग नहीं है, इसकी पद संझ्या नहीं हुई है, यह न, यदि पदान्त एंग न कहते हैं तो यहां पर अरिष्ट रूप बनने लग जाता, ठीक चैनम पाबना मित्याधी, इसके बाद कहते इंग एंग क्यों कहा गया है सूत्र में तो प्रयोग बनता है धार जात्रहं शन यहां पर फ्रफिय अगर द्रफ कई पाहिए तकट्रहद की आइक किसी भी प्लत से अत के परेरे पर फूर्व पर के स्थान पर पूर्व रूप होता है तो यहां पर होता है यहां तो यह प्रयों ने लग्या इसलिए यहां में प्ण कहा गया आत मतलब छोटा आ तो यहां पर भी अनिष्ट रूप बनने लग जाता इसका भी पूरूरूप हो जाने लगता इसलिए यहां पर सूत्र में आती इस पद को रखा गया है तो देखिए आप सूत्रकार्थ इस तरह से है पदांत एंग से अत के परे रहने पर है ना पदांत मत इस्प्तषथान बीस्तितय दarksते होता है फिक है उनकी पदसंग्या होती है उस कि सा एंग पदांत एंग मतलब होता है ओ पदांत एंग के बाद यदि छोटा आ आता है तो है न के फ rend ensuite कि क्या होता पूर्व रूपी एकादेस होता है मतलब तौनों के स्थान में आपरह में है यह ना पूर्व में अधवा ए हो जाएगा किवल ओ अधवा एशेस रह जाएगा जैसे हमने देखा हरे धन अब होता है है ना तो यह आ जो है वह इस इधर आ जाता है हरे बन जाता है उसी तरह से विश्नोब विश्नोधन अब पदान तेंग ओ है सामने हैं दौनों के स्थान में पूर्व रूपी एकादेश होता है पूर्व में ओ है किवल पूर्व वाला शेस रह जाएगा खंड़कार यहां पर आ जाएगा आकी जगह हो जाएगा विश्नोब ठीक है तो यह पूर्वरूप संधी है इसमें लगभग हरेव हो गया विश्नोब हो गया यही पॉपुलर उदाहरण है तो इनको ध्यान रखिएगा बाकि यह कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं धन्यवाद